Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं Veg Pulao, वो भी pressure cooker में। आपने बहुत से Veg Pulao खाए होंगे, बट I bet you आपने ये Veg Pulao नहीं खाया होगा, क्योंकि ये इन्वेंटेड रेसिपी है मेरे हस्बैंड की। तो चलिए ये Veg Pulao बनाना हम शुरू करते हैं। Veg Pulao बनाने के लिए सबसे पहले हमें कुकर में लेना है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल या सरसों का तेल आप पाँच से छः चम्मच के करीब यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसालों का यूज़ किया है, स्पेशली हमने इसमें जावित्री को भी घिस के डाला है। यहाँ पे हम तेल गरम होते ही इसमें हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच जीरा, और उसके बाद हमने जितने भी गरम मसाले खड़े लिए थे ना, अब हमने उसे डाल दिया है। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए उसके बाद हमें डालना है दो कटे हुए लंबे प्याज। अब यहाँ पे हम तीन से चार हरी मिर्च को स्प्लिट करके डाल रहे हैं। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे हमने थोड़ी ही बीन्स का यूज़ किया है, जैसे पाँच से छः बीन्स को कट करके हमने यहाँ डाल दिया है। फिर यहाँ पे हमने यूज़ किया है कैरेट, मतलब गाजर। गाजर आप ध्यान रखिएगा कि रेड वाली नहीं होनी चाहिए, ऑरेंज वाली होनी चाहिए, क्योंकि जो रेड गाजर होती है ना उसमें एक मिठास होती है, तो आपके खाने में एक मीठा टेस्ट आ जाएगा। इस गाजर के टेस्ट में मिठास नहीं होती, इसलिए आप इस गाजर को यूज़ करिएगा। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद आप नमक डाल डालिए, और नमक जो है वह आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। फिर सभी सब्जियों को आपस में मिलाइए, इस तरीके से मिलाइए कि जो नमक है वो सभी में कोट हो जाए। अब सब्जियों को पकने के लिए हमने यहाँ पे तीन से चार चम्मच के करीब पानी डाला है। जब तक सब्जियाँ पक रही हैं, यहाँ पे हमने पनीर को क्यूब्स में कट करना शुरू किया है। पनीर का जो साइज़ है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दूसरी तरफ यहाँ पे हमने चावल को साफ़ करने की तैयारी शुरू कर दी है। चावल जो है आप तीन से चार मिनट तक उसे भिगा के पहले रखिए। अब यहाँ पे देखिए हमने यूज़ किया है एक चम्मच के करीब सोया सॉस। सोया सॉस बहुत ज़्यादा मत यूज़ करिएगा, वरना उसका एक बेकार सा स्वाद जो है वो आपके खाने में आने लगेगा। अब यहाँ पे देखिए जब सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है तो क्या बढ़िया सा कलर निकल के आया है। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करिए और इसे पकाइए। अब जैसे ही आपका सोया सॉस और आपकी सब्जियाँ पक जाए, यहाँ पे आपको डालना है चावल, जिसे हमने पाँच मिनट पहले ही भिगा के रख दिया था। अब यहाँ पे आप देखिए हमने पूरे चावल को इसमें डाल दिया है। अब जो पानी है, हमने यहाँ पे दो कटी कटोरी के करीब हमने यहाँ पे चावल का यूज़ किया था। अंदाज़न हमने यहाँ पे चार कटोरी के करीब हमने पानी डाला है, क्योंकि जब भी, भी हम pressure cooker में खाना बनाते हैं या चावल बनाते हैं तो जो पानी है वो चावल से दुगना होना चाहिए। फिर यहाँ पे हमने आधे पनीर के क्यूब जो हमने कट किए थे उन्हें डाला है। फिर हमने यहाँ पे यूज़ किया है एक चम्मच बिरयानी मसाला। फिर हमने यहाँ पे डाला है एक ढक्कन के करीब केवड़ा। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आपको चावल को तब तक खुले ढक्कन के साथ पकाना है जब तक इसमें पानी पूरी तरीके से सूख ना जाए। फिर हमने यहाँ पे ऊपर से और बाकी बचे हुए पनीर को डाल के हमने यहाँ पे दो सीटी आने तक चावलों को पकाया है। जैसे ही दो सीटी आ जाए आप फ्लेम को बंद कर दीजिए, अदरवाइज़ आपके चावल जो हैं वो जल जाएंगे। जब पूरी तरीके से pressure cooker से गैस निकल जाए तो आप ढक्कन को या लीड को आप ओपन करिए और ये देखिए उसको आप हरे धनिए से गार्निश करिए और यहाँ पे रेडी है आपका Veg Pulao, पनीर Veg Pulao. और इसका जो टेस्ट है यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, क्योंकि यहाँ पे हमने यूज़ किया है खड़े मसालों का। आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं, यहाँ पे किसी भी तरीके का धनिया पाउडर या गरम मसाला जो पाउडर होता है या लाल मिर्च पाउडर, हमने किसी भी पाउडर का यूज़ नहीं किया है। इसलिए जो इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही ऑथेंटिक टेस्ट आता है। आप इसे घर पे ज़रूर बनाइएगा और बनाने के बाद मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा कि ये बना कैसा आपके घर पे और लोगों को पसंद आया कि नहीं। खाते पीते रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलेंगे एक अगले वीडियो में।